प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SBSCRIBE कर लें। SBSCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SBSCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
पिछले दो तीन हफ्ते मैंने ये पद आपके सामने पढ़े थे। एक तो इफिसियों छह चार, हे बच्चे वालों। बच्चे वालों जब कहा गया है तो इसका मतलब है कि ये माँ बाप दोनों से कहा गया है। बच्चे वालों अपने बच्चों को रिस ना दिलाओ। उसके अलावा मैंने कुलुस्सियों तीसरे अध्याय के इक्कीसवें पद को भी पढ़ा था, जहाँ फिर से हम पढ़ते हैं हे बच्चे वालों। तो इन दो पदों से ये तो स्पष्ट हो गया है कि बच्चों को इरिटेट किए बिना उनका पालन पोषण करना सिर्फ पिता की जिम्मेदारी नहीं है, माँ की जिम्मेदारी भी है। और ये इस बात को भी हमें याद दिलाता है, कई बार ऐसा लगता है या लोग सोचते हैं कि सिर्फ पिता लोग हैं जो बच्चों को इरिटेट करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, माएँ भी बच्चों को इरिटेट करती हैं। और मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं, मैं इस तरह के सैकड़ों केसेस जानता हूं जहां बाप बच्चे से या बच्ची से स्नेह करता था, माँ इरिटेट करती थी। तो इसलिए बहनें ऐसा ना सोचें कि ये आज्ञा सिर्फ पतियों के लिए है। पिछले दो तीन हफ्ते में मैं इस बात पर जोर दे रहा था कि बच्चों को यदि तंग नहीं करना है, बच्चों को रिस नहीं दिलाना है, तो उसके लिए पहला ये स्टेप है कि प्रभु का वचन जो कहता है वैसा करें। इफिसियों छह के चार में लिखा है, प्रभु की शिक्षा दो, बच्चों को प्रभु की शिक्षा दो।
इसके बारे में पिछले हफ्ते मैंने आपको बहुत क्रमबद्ध तरीके से ये बात बताई थी कि यदि आप बच्चे को शिक्षा देना चाहते हैं तो शिक्षा देने के लिए, खासकर सही सही शिक्षा देने के लिए बच्चे को भाषा आनी चाहिए। और यदि भाषा आनी चाहिए तो भाषा का शब्द भंडार उसके पास होना चाहिए। आप लोग कहेंगे कि वो तो वो स्कूल से सीख जाएँगे। यही तो सबसे बड़ी परेशानी है। हम चाहते हैं कि स्कूल जो है वो हर काम करे। परमेश्वर ने बच्चों के लिए या मनुष्य के बच्चों के लिए ऐसा नहीं रखा है। इसलिए परमेश्वर का वचन ना केवल इन दो पदों में बल्कि और भी बहुत सारे पदों में ये याद दिलाता है कि बच्चों को सिखाने की जो प्राथमिक जिम्मेदारी है, प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसे अपन बोलते हैं, वो माँ-बाप की है। इससे संबंधित एक पोर्शन मैंने आपके सामने बहुत पहले रखा था। इस आम, लापरवाह पिता बर्बाद बच्चे नाम से जब मैं ये सीरीज ले रहा था, तब मैंने आपके सामने नीति वचन चौथा अध्याय एक पद से पढ़कर सुनाया था, जहां चौथे अध्याय के पहले पद में लिखा है, हे मेरे पुत्रों पिता की शिक्षा सुनो। तो बच्चे स्कूल जाते हैं शिक्षा पाने के लिए, लेकिन बच्चों के जीवन में जो शिक्षा का जो पहला स्रोत होना चाहिए वो स्कूल नहीं है, वो माँ-बाप है। और माँ-बाप जब बच्चों को शिक्षा देते हैं तो सबसे पहले तो उनको शब्द सिखाने हैं, बच्चों को एक अच्छा शब्द भंडार देना है। उसके बाद बच्चों को प्रभु के वचन का पद सुनाना है, प्रभु के वचन की कहानियां सुनानी है। इसके बाद बच्चों को प्रभु के वचन से छोटे-छोटे पद चुनकर याद दिलवाना है। बच्चों की स्मरण शक्ति बहुत अधिक होती है और इसलिए बच्चों को पद याद दिलवाना कोई आसमान के तारे तोड़ने के समान मुश्किल काम नहीं है। इतना सारा कार्य जब आप करते हैं तब हो सकता है आप, आप अपने आप में इरिटेट हो जाएं, क्योंकि जैसे जैसे बच्चे की शब्द संपदा या बच्चे का शब्द भंडार बढ़ता चला जाता है, बच्चा आपसे ऐसे ऐसे प्रश्न पूछता है जिसका शायद आप जवाब ना दे सकें। इसका एक उदाहरण दूं। मैं यहाँ जो केरल में रहता हूं, अपने बच्चों को लेकर छुट्टियों में केरल आया करता था। केरल शिफ्ट होने के पहले की बात है। यहाँ कान खजूरे बहुत होते हैं और एक कान खजूरा इतना बड़ा होता है। आपने कभी नहीं देखा होगा। जिन्होंने पहली बार उस जिन्होंने उसको पहले से नहीं देखा, वो पहली बार देखेंगे तो उनके प्राण सूख जाएँगे। उसके सैकड़ों पैर होते हैं। जब भी हम बच्चों को लेकर केरल आते थे तो वे आँगन में इन कान खजूरों को देखते थे। कई बार घर के सामने हाथी निकलता था। केरल में हाथी बहुत होते हैं। अति भयानक भारी भरकम हाथी भी निकलता था। एक बार बच्चे ने मुझसे पूछा कि डैड, ये जरा सा कान खजूरा है, परमेश्वर ने उसको सौ रुपए, सौ पैर दिए हैं और ये भारी भरकम हाथी है, उसको सिर्फ़ चार पैर दिए हैं, क्यों? बच्चे जब इस तरह के प्रश्न पूछते हैं तो एकदम से जवाब नहीं सूझता है। बच्चे तो बच्चे हैं, वो एक के बाद एक के बाद एक के बाद प्रश्न पूछते चले जाएँगे। जिज्ञासा प्रभु ने ही उनके जीवन में जिज्ञासा दी है। कई बार माँ बाप जब इन प्रश्नों का जवाब नहीं दे पाते तो अनावश्यक रूप से बच्चों से चिढ़ जाते हैं और नाराज़ हो जाते हैं। मैंने इस तरह के बहुत उदाहरण देखे हैं जहाँ बच्चा परमेश्वर का के द्वारा दी गई जिज्ञासा के कारण अपने माँ बाप से प्रश्न पूछता है, लेकिन उस जिज्ञासा का सही उत्तर देने के बदले माँ बाप जो है बच्चे को डांट देते हैं कि तुझे हमेशा प्रश्न पूछ, पूछते रहना पड़ा जो है तेरी इच्छा है, प्रश्न पूछने से तुझे फुर्सत नहीं मिलती है, प्रश्न पूछ पूछ के मेरा दिमाग खराब कर देता है। देखिए, जानवरों के बच्चे अपने माँ बाप से कोई प्रश्न नहीं पूछते और माँ बाप उनको चलना फिरना नहीं सिखाते। बचपन में बच्चे को चलना फिरना सीखने के लिए कई घरों में वॉकर बच्चों को दे दिया जाता है। जानवर अपने बच्चों के लिए वॉकर नहीं देते, बल्कि जानवरों के बच्चे पैदा होते ही वो अपने पैरों पर खड़े हो जाते हैं।
मनुष्य के साथ ऐसा नहीं है। परमेश्वर की ही, परमेश्वर की ही आज्ञा है और ये परमेश्वर की इच्छा है कि जब आपका बच्चा पैदा होता है तो हर बात में आप उसकी मदद करें, हर बात आपको आप उसको सिखाएँ। और इस कारण यदि आपका बच्चा आपसे प्रश्न पूछता है, आप यदि उसका जवाब दे पाते हैं या नहीं दे पाते, परमेश्वर को धन्यवाद दीजिए कि आपका बच्चा जो है वो मानसिक विकलांग नहीं है। जरा उन माँ बाप का दर्द पूछ कर देखिए जिनका बच्चा विकलांग है, जो कभी कुछ पूछता नहीं है, जो कभी हंसता नहीं है, जो कभी ज्यादा बोलता नहीं है। उसकी तुलना में आपका बच्चा बोल रहा है, आपसे हर चीज पूछ रहा है, आपसे जवाब देता देते बने या ना बने, परमेश्वर को धन्यवाद दीजिए कि परमेश्वर ने आपको एक बुद्धिमान या इंटेलिजेंट पुत्र या पुत्री दिया है। और जितना जवाब दे सकते हैं उसके प्रश्न का उतना जवाब दीजिए। यदि एक आध प्रश्न का जवाब आप नहीं दे पाते तो अपमानित होने, अपमानित महसूस करने की कोई जरूरत नहीं है। बच्चे से सीधे सीधे बोली कि अरे बेटा ये तो मैंने सोचा ही नहीं था, मैं सोच के जवाब दूँगा। और ये सही भी है, आपने सोचा नहीं था कि जरा सा कान खजूरा है छह इंच का, उसको सौ पैर दिए हैं परमेश्वर ने, और इतना भारी भरकम हाथी है उसको चार ही पैर दिए, क्यों दिए, कभी सोचा नहीं था आपने। जब मेरे बेटे ने पहली बार ये प्रश्न पूछा तो मैं तो चकरा गया था। मैंने कहा कि अरे बेटा ये प्रश्न तो मैंने सोचा ही नहीं था, मैं सोच के जवाब दूँगा। लेकिन मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि जब परमेश्वर का वचन ये याद दिलाता है कि बच्चों को भले और बुरे के बीच में जो अंतर है वो सिखाना है, तो पहले बच्चे को शब्द संपदा दीजिए, शब्द भंडार दीजिए, जिससे कि वो हर चीज के लिए सही शब्द का उपयोग कर सके। और जब वो सही शब्द का उपयोग कर सके तब आप उसको हर चीज विस्तार से समझा सकेंगे। बच्चा भी समझने के बाद अपने मन में जो प्रश्न है वो प्रश्न आपसे पूछ सकेगा। यहाँ मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ, इसके पहले दो हफ्ते मैंने ये बात बताई थी।
इसलिए नहीं कि मेरे माँ बाप बुरे लोग थे, नहीं। इसलिए नहीं कि मैं शिकायत कर रहा हूँ, बल्कि अपने जीवन से इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे जीवन से बोलूँगा तो आप शिकायत नहीं कर सकते, आपके जीवन से उदाहरण दूँगा तो आप कहेंगे कि भाई आप मेरे जीवन में दखल दे रहे हैं, इसलिए मैं अपने जीवन से ये उदाहरण दे रहा हूँ। मैंने आपको बताया था कि मेरे पापा जब मैं दसवीं में था, नवीं में और दसवीं में था, तब मेरे घर के बगल में अनु कपूर रहता था। आज का प्रसिद्ध अभिनेता अनु कपूर, वो एक born अगेन लड़का था और ग्वालियर में एक मसीही परिवार तीन साल के लिए उसको अपने साथ ले आया था। वो मेरे साथ संडे स्कूल अटेंड करता था, मुझसे जूनियर क्लास, मेरे साथ स्कूल जाता था, मुझसे एक एक साल जूनियर था। मेरे पापा पसंद नहीं करते थे कि मैं उससे बात करूँ, लेकिन पापा जब भी घर के बाहर जाते थे तो मैं हमेशा जो है भाग के उसके पास जाता था, खूब बात करते थे। वो बातचीत में बहुत मीठा और मधुर बोलता था। अक्सर पकड़ा जाता था, पापा से डांटते थे, पिटाई होती थी। मैं अब सतर्क होने जा रहा हूँ, लेकिन आज भी मुझे नहीं मालूम कि पापा क्यों उससे बात करने के लिए मना करते थे। अपने बच्चों को यदि आप कोई बात मना करते हैं तो उनको असमंजस में मत डालिए, उनको बताइए कि बेटा इसके पीछे क्या कारण है। मैंने एक और उदाहरण बताया था। मैं जब दस साल का था उस समय नेल कटर वगैरह तो नहीं होते थे, विदेश से जो लोग आते थे बस उनके पास होता था। नाखून नियमित रूप से काटना हमारे स्कूल में भी कंपलसरी था, पापा की भी जिद थी। एक बार मैंने पापा का जो रेजर किट है उसमें से ब्लेड उठा के नाखून काट लिए, ब्लेड वापस रख दिए। अगली बार पापा जब शेव कर रहे थे तो नाराज हो गए, किसने हाथ लगाया। मैंने बताया कि मैंने नाखून काटे, तो पापा ने अच्छी तरह से पिटाई कर दी। उन्होंने ये नहीं बताया कि बेटा शेव करने वाले ब्लेड उसका उपयोग नाखून काटने के लिए मत करना, क्योंकि वे ब्लेड खराब हो जाते हैं। शेव करने के बाद जो ब्लेड बचते हैं उनमें इतनी धार होती है कि उससे तुम नाखून काट सकते हो, इसलिए आइंदा उन ब्लेडों से काटा करो। पापा ने ये सब नहीं बताया, सीधे मारपीट कर दी। इसके दस साल बाद जब मैं शेव करने लगा तब मुझे ये बात पता चली कि शेव करने के लिए जिस ब्लेड का उपयोग किया जाता है उसका उपयोग किसी और कार्य के लिए करो तो शेव करने लायक नहीं रह जाता है, इसलिए उसका उपयोग अन्य कार्यों के लिए नहीं करना है। जब शेविंग के लिए उसकी धार खराब हो जाए तब उसे नाखून काटो, पेपर काटो, कुछ भी करो।
ये दो उदाहरण मैंने अपने जीवन से आपके सामने इसलिए रखे जिससे कि आप अपने आप को जरा जांचें कि आप अपने बच्चों के साथ ऐसा व्यवहार तो नहीं करते, कहीं आप ऐसा व्यवहार तो नहीं करते। बच्चे को डांटते हैं, फटकारते हैं, मना करते हैं, लेकिन उसको कारण कभी नहीं बताते कि ऐसा क्यों नहीं करना है। प्रभु का वचन जब कहता है कि बच्चों को रिस मत दिलाओ, मतलब इरिटेट मत करो, और जब कहता है कि बच्चों को तंग मत करो, मतलब उनका हैरस मत करो, इरिटेट मत करो, हैरस मत करो, रिस मत दिलाओ, तंग मत करो। तो प्रभु का वचन, ये मेरा वचन नहीं है, ये पवित्र आत्मा द्वारा दिया गया वचन है, जो इस बात को पहचानता है कि बहुत सारे माँ-बाप पता नहीं कैसे माँ-बाप हो गए, लेकिन हैं इतने नालायक कि वे अपनी जिम्मेदारी सही रीति से नहीं पहचानते और इसलिए बच्चों को शिक्षा देने के बदले बच्चों को रिस दिलाते हैं या इरिटेट करते हैं, बच्चों को हैरस या तंग करते हैं। प्रभु के वचन के अनुसार ये दोनों ही बातें गलत हैं। मैं ऐसे बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ जिनको जब मौका मिला तब लात मारकर अपने पेरेंट्स से अलग हो गए। मेरे जमाने में इतना मुश्किल, इतना आसान नहीं था, लेकिन आजकल के जमाने में भले ही चारों तरफ कितनी ही बेरोजगारी हो, इसके बावजूद बच्चे जब कॉलेज से निकल जाते हैं, खासकर यदि कोई प्रोफेशनल कोर्स उन्होंने किया है, तो उनको नौकरी बहुत जल्दी मिल जाती है। और एक बार नौकरी मिल जाती है और एक बार पैरों पे खड़े हो जाते हैं, तो बहुत सारे बच्चे हैं जो अपने माँ-बाप को लात मार के अलग हो जाते हैं। कारण क्या है? जिंदगी के 18 साल, 22 साल या 24 साल जो उन्होंने अपने माँ-बाप के साथ बिताया, ये 24 साल हमेशा ही सिर्फ इरिटेट करने वाले साल थे, हैरस करने वाले साल थे। माँ-बाप ने उनको हैरस करने, मतलब तंग करने या इरिटेट करने या रिस्क दिलाने के अलावा कुछ किया ही नहीं। और यदि माँ-बाप ने 20 से 24 साल बच्चों को सिर्फ रिस्क दिलाते रहे और सिर्फ तंग करते रहे, तो बच्चे सोचते हैं।
कि अब मैं उस माँ बाप पर क्यों ध्यान दूँ, अब उनके पास क्यों वापस जाऊँ, उन्होंने मुझे क्या दिया, सिर्फ तंग किया, सिर्फ रिस्क दिलाया, मेरा उनका क्या लेन देन है। आप कहेंगे कि भैया उन्होंने तुमको जन्म दिया है, तो बच्चे पूछते हैं, मैं ये प्रश्न अक्सर सुनता हूँ कि वो तो हमारे घर के बगल में जो कुत्ते कुतिया हैं वो भी बच्चों को जन्म देते हैं, तो उन्होंने जो पिल्ले दिए उसमें और मुझमें क्या फर्क है? बस पैदा कर दिया, खाना खिला देते हैं, लेकिन सुबह से शाम तक तंग करते रहते हैं। मेरे कहने का मतलब ये नहीं है कि बच्चों को डांटे नहीं, बच्चों को डांटना तो बहुत जरूरी है। मैं अपने दोनों बच्चों को डांटता था और मैंने आपको बताया कि मैं बिजली के एक तार से कई बार उनके आसन पर पिटाई करता था, लेकिन यह सब करने के पहले एक लंबी तालिका है, लिस्ट है, जिसके आधार पर आपको काम करना है। पहले अपने बच्चे को शब्द संपदा दें, उसके बाद परमेश्वर के वचन के पदों को याद दिलाएँ, फिर परमेश्वर के वचन की कहानियाँ, शिक्षा, कहानियों की जो शिक्षा है उसके साथ-साथ सुनाएँ। उसके बाद जिंदगी में बच्चे को जो कुछ सामना करना पड़ता है उसके बारे में बताएँ, उसको समझाएँ। जब बच्चा आके कहता है कि मामा पापा मेरा फलाना दोस्त जो है उसने आज चार बच्चों की पेंसिल जो है पार कर दिए, मतलब चोरी कर दी साफ-साफ। उस दिन आप बच्चे को बताइए कि पार करना एक सुंदर सा शब्द है जो उस गंदे और घिनौने का, का, काम को छुपाता है। गंदा और घिनौना काम क्या है? चोरी। उसको प्रभु के वचन से बताइए कि तू दूसरे की वस्तु का लालच मत करना। बच्चे को बताइए कि ये लालच है, बच्चे को बताइए कि ये चोरी है, बच्चे को बताइए कि एक परमेश्वर के बच्चे के लिए चोरी कतई उचित नहीं है। इस तरह से उसको क्रमबद्ध तरीके से समझाइए। उसको ये भी बताइए कि तेरा साथी जो आज दूसरों की चीज पार कर रहा है, मतलब चोरी कर रहा है, कल को वो तुझसे भी कहेगा कि आ अपन मिल के दूसरों की चीज पार करें।
बच्चे को ये भी समझाइए, कभी ऐसा मत करना बेटा, चोरी एक बहुत बड़ा पाप है और परमेश्वर हमारे जीवन को और हमारे व्यवहार को देख रहे हैं। इस कारण किसी भी हालत में किसी दूसरे की चीज का लालच नहीं करना है और लालच का जो अंतिम फल है हमारे जीवन में वो है चोरी। लेकिन समाज में लालच का अंतिम फल चोरी नहीं, चोरी के बाद पकड़े जाएँगे और पकड़े जाने के बाद सजा मिलेगी, दूसरों के सामने नीचा देखना पड़ेगा। आज से बहुत साल पहले मैंने एक कहानी सुनी थी जिसमें एक लड़के ने हत्या की। हत्या के बाद उसको जेल में डाल दिया गया। जेल में उसकी माँ उससे मिलना चाहती थी। उन दिनों कैदियों से मिलना कुछ और आसान होता था। माँ उससे मिलने गई। बेटे ने अपना चेहरा माँ के चेहरे के पास बेटा ले गया। सभी लोग समझ गए कि बेटा माँ के कान में कुछ बातें कहना चाहता है। बेटा इस तरह से माँ के पास जब चेहरा ले गया, माँ भी बेटे के पास गई। सब लोग देख रहे थे, सामान्य बात है, बेटा अपने माँ से कुछ रहस्य बोलना चाहता है। लेकिन लेकिन अचानक जब माँ चिल्लाई, तब लोगों को पता चला कि कुछ तो गड़बड़ हो गया है। क्या गड़बड़ हुआ है? माँ चिल्ला के उसने अपने कान पर हाथ रखा। लोग दौड़ के उस माँ के पास गए तो पता चला कि उस बेटे ने अपनी माँ के कान को काट कर इतनी कड़ाई से काट लिया था कि कान का एक हिस्सा उसके मुँह में रह गया था। लोगों ने उससे पूछा, तूने अपनी प्रिय माँ से ऐसा क्यों किया? तो उसने कहा कि यदि मेरी माँ ने मुझे भले और बुरे का अंतर समझाया होता तो आज मैं एक हत्यारा नहीं होता, आज मैं जेल में नहीं होता। लोग ताज्जुब कर गए। उन्होंने पूछा कि जरा बताओ तो। तो उसने कहा कि जब मैं एक बच्चा था तब मेरे एक साथी ने मुझे सिखाया कि मैं किस तरह से दूसरों की चीजें पार करके लाऊं। पहली बार मैं अपने साथी का की रबर पार करके घर ले गया।
माँ को दिखाया, माँ बहुत खुश हो गई। माँ ने मुझे शाबाशी दी कि मैं कितना श्याना हूँ। माँ ने मुझे ये नहीं बताया कि ये चोरी है, बल्कि माँ ने तारीफ करके उसे मेरी बुद्धि की निशानी, मेरी चालाकी की निशानी कहकर मुझे शाबाशी दी। इस कारण धीरे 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 मैं चोरी में एक्सपर्ट होने लगा। पहले तो विद्यार्थियों की चीजें चोरी करता था, उसके बाद अध्यापकों की चीजें, अध्यापकों के थैले से पैसा चोरी करने लगा। लेकिन जैसे जैसे मैं चोरी में ऊँचा हाथ मारने लगा, वैसे वैसे मेरा संतोष खत्म होने लगा और इसलिए मुझे ऊँचे से ऊँचे से ऊँचा हाथ मारना जरूरी हो गया, जिससे कि मुझे संतोष हो। और इस कारण स्कूल से निकलने के बाद मैं एक नंबर वन चोर बन गया। चोरी में भी पहले छोटी मोटी चीजों की चोरी की, इसके बाद बड़ी बड़ी चीजों की चोरी करने लगा। और इस तरह से चोरी कर करके कर करके एक बार मैंने शहर के एक बहुत ही धनी व्यक्ति के घर में मैं चोरी के लिए घुसा। वो आदमी जाग गया, उसने अपने चौकीदार को आवाज दी। डर के मारे मैंने उस आदमी की वहीं हत्या कर दी और इस कारण आज जेल में हूँ। यदि मैं आज हत्यारा हूँ तो वो इसलिए है कि आज से 25 साल पहले या 30 साल पहले जब मैं स्कूल से एक रबर चोरी करके लाया था, तब मेरी माँ ने बेटा ये चोरी है ये बताने के बदले मुझे शाबाशी दी कि वाह बेटा वाह, तुम तो बड़े स्मार्ट हो। आज जितने माँ बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं, उन सबको मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि जब आपका बच्चा एक छोटा सा काम करता है, मतलब जो गलत है लेकिन अपने आप में बहुत बड़ा अपराध नहीं है, तो उसी समय उस बच्चे को समझाइए कि बेटा ये परमेश्वर के बच्चे के लिए उचित कार्य नहीं है। लेकिन यदि ये समझाना है तो पहले बच्चे के पास भाषा होनी चाहिए, और यदि उसके पास भाषा होनी चाहिए तो उसके लिए उसके पास शब्द संपदा होनी चाहिए। इसलिए आज जितने माँ बाप प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से जिनके छोटे बच्चे हैं, वो लोग समय निकालकर अपने बच्चों को शब्द संपदा दें। जितने शब्द आप उनको सिखा सकते हैं उतने शब्द सिखाइए, जिससे कि बच्चे के पास एक अच्छी शब्द संपदा हो जाए, जिसके कारण आप हर चीज उसे स्पष्टतया समझा सकें। आप में से कई लोगों ने मेरे क्लासेस के बाद गवाही में ये बात कही है या प्रार्थना करते समय बात करते समय ये बात कही है कि मेरी भाषा बहुत सरल और सहज है। इसका रहस्य आप जानते हैं क्या? आपने कभी ध्यान दिया है क्या कि जब मैं आपसे बोलता हूँ तब सामान्य व्यक्ति जितने शब्दों का प्रयोग करता है उसकी तुलना में बहुत अधिक शब्दों का प्रयोग करता हूँ। शब्द संपदा है मेरे पास और उस शब्द संपदा का उपयोग मैं भाषा को सरल से सरल, ललित से ललित बनाने के लिए करता हूँ। तो शब्द संपदा का ना केवल एक दूसरे से बातचीत में उपयोग आता है, भले और बुरे के भेद को समझाने के काम आता है। आप यदि अपने बेटे या बेटी को शब्द संपदा देंगे तो कल को जब वो नौकरी पे जाएगा, जब वो प्रभु के वचन से दूसरों को बताएगा, जब वो दूसरों की काउंसलिंग करेगा, तब इन सब विषयों के लिए सही शब्द चुनने में उसको मदद मिलेगी। इस कारण यहाँ जितने लोग हैं उनमें जिनके छोटे बच्चे हैं उनको शब्द संपदा देना शुरू करें। उसके साथ साथ परमेश्वर के वचन के पद याद करवाना शुरू करें। उसके साथ साथ परमेश्वर के वचन की कहानी सुनाना शुरू करें। और जब आपका बच्चा आपसे पूछता है, चाहे बाइबल संबंधित हो, दुनिया संबंधित हो, हर प्रश्न का जवाब स्पष्टतया दीजिए। बच्चा यदि ऐसा प्रश्न पूछता है जिसका जवाब एकदम से नहीं सूझता है तो बच्चे के सामने सीधे सीधे बोले कि अरे बेटा ये तो हमने सोचा ही नहीं था, सोच के जवाब देंगे। बच्चे को ऐसा नहीं लगेगा कि मेरे पापा इग्नोरेंट है या अज्ञानी है। नहीं, बच्चे ऐसे नहीं सोचते हैं। बच्चा तो ये सोचता है कि पापा से कुछ भी पूछो, पापा के पास जवाब है। इस तरह से अपने बच्चे को ट्रेनिंग दीजिए। तो जिनके छोटे बच्चे हैं उनके बारे में तो मैंने बोल दिया। जो लोग शादी करने जा रहे हैं या जल्दी ही शादी की उम्र पर पहुंचेंगे, वे लोग अभी से इस बात की तैयारी शुरू कर दें। उसके लिए यदि बाकायदा आप प्रभु के वचन को खोलकर उसमें छोटे-छोटे पदों को पहचान कर डायरी में कहीं नोट कर लेते हैं, एक व्यक्ति को आपस में बात करने के लिए जो शब्द संपदा चाहिए, यदि आप लिस्ट बनाते हैं, हम भारतीयों की आदत नहीं है ऐसा काम करने का, लेकिन याद रखें हम लोग तो बिगड़े हुए लोग हैं। यदि इस तरह से लेकिन आप लिस्ट बनाएँ तो भविष्य में आपको बड़ी मदद मिलेगी। शादी से पहले शादी के लिए योजना बनाने में कोई गलती नहीं है, बल्कि चूँकि परमेश्वर ने हम में से हर व्यक्ति के लिए या लगभग हर व्यक्ति के लिए विवाह निश्चित कर रखा है, इसलिए जिस उम्र में आप विवाह के बारे में जागृत हो जाते हैं, उस उम्र से आपको अपने वैवाहिक जीवन के बारे में प्रार्थना करनी चाहिए। मैं 18 का था जब मुझे ये बात कंफर्म हो गई कि भाई शादी तो हर व्यक्ति को करना है, तो कल को मुझे भी शादी करनी पड़ेगी। मैंने 18 साल की उम्र से अपने भावी, अपनी जो भावी पत्नी है उसके बारे में प्रार्थना करना शुरू किया। पहली बात कि प्रभु मुझे born अगेन पत्नी चाहिए। दूसरी बात, प्रभु आत्मिक रूप से समर्पित पत्नी चाहिए। उसके बाद जब 1971 के आसपास जब मैं आत्मिक जीवन में पूर्ण समर्पण में आया और जब मुझे लगा कि प्रभु मुझे अपनी सेवा के लिए बुलाएँगे, तो मैंने एक अनुरोध और जोड़ दिया कि प्रभु पत्नी ऐसी दीजिए जो प्रभु की सेवा के लिए आ, जो जो रुचि लेती हो। अपने भावी विवाह के लिए तैयारी करना एक अच्छी बात है। माँ बाप कभी बच्चों के इसके लिए प्रेरित नहीं करते, लेकिन मैं करना चाहता हूं, अपने भावी विवाह के लिए तैयारी करना शुरू कर दो। यदि नौकरी के लिए तैयारी करते हो, इंटरव्यू के लिए तैयारी करते हो, तो जिंदगी का एक सबसे बड़ा निर्णय है विवाह, उसके लिए क्यों नहीं तैयारी करें? माँ बाप भी बच्चों को इसके लिए तैयार करें, ऐसा मेरा माँ बाप से अनुरोध है। हाँ, यहाँ जितने माँ बाप हैं जिनके बच्चे एकदम से छोटे नहीं हैं, चार या पांच साल के हैं, पांच साल की उम्र में भी उनको बहुत अच्छी शब्द संपदा दी जा सकती है। लेकिन यदि आपके बच्चे काफी बड़े हो गए हों, अब उनको बैठा कर शब्द संपदा देना मुश्किल हो, तो बच्चों को इस तरह की पुस्तकें खरीद कर दीजिए जिससे कि उनकी शब्द संपदा बढ़े। बहुत पुस्तकें हैं। आप पूछेंगे कौन सी पुस्तकें? मैं लिस्ट इसलिए नहीं दे रहा कि हर शहर में अलग-अलग प्रकार की पुस्तकें उपलब्ध हैं। ये आपकी जिम्मेदारी है कि आपके शहर में किस तरह की पुस्तक उपलब्ध है, वैसी पुस्तक को या पुस्तकों को ढूंढकर अपने बच्चों को दें। शब्द संपदा को सीखना जिंदगी में कभी खत्म नहीं होता है। आप सबने मुंशी प्रेमचंद का नाम सुना होगा।
उनके अनुयायी एक हिंदी पत्रिका चलाते हैं जिसका नाम है हंस। मैं आज भी हंस पत्रिका मंगाता हूँ, यहाँ केरल में पत्रिका दिल्ली से आती है। क्यों? इसलिए कि जब उस पत्रिका को नियमित रूप से पढ़ता हूँ तो हिंदी में नए नए लेकिन बहुत ही सरल शब्द मिल जाते हैं। और आप सभी लोग जानते हैं कि मैं सरल से सरल हिंदी में विषय प्रस्तुत करने की कोशिश करता हूँ। सत्तर का होने जा रहा हूँ, अभी भी मैं अपनी शब्द संपदा बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। क्यों? जिससे कि मैं सरल से सरल तरीके से अपना संदेश आपके सामने रख सकूँ। एक उदाहरण मैं आपको बताता हूँ। आज यहाँ जितने लोग आए हैं, इनमें से कई लोगों ने एक्सपोसिटरी प्रीचिंग नाम सुना है। एक्सपोसिटरी प्रीचिंग जो है वो ब्रदरन लोगों में बहुत प्रसिद्ध है। उसकी हिंदी क्या हो? कई सालों तक सोचने सोचने, शब्द भंडार बढ़ाने के बाद पिछले दिनों मुझे उसकी हिंदी, सही हिंदी मिली। एक्सपोसिटरी प्रीचिंग का की सही हिंदी है अर्थ प्रस्तावी संदेश। परमेश्वर के वचन के अर्थ को जो सही सही प्रस्ताव करता है, सही सही बताता है। और इसलिए एक्सपोसिटरी प्रीचिंग के लिए सही हिंदी अर्थ प्रस्तावी संदेश, अर्थ प्रस्तावी बाइबल क्लास। कौन है आज जो जितने लोग सुन रहे हैं उनके सामने, यदि मैं बोलूं कि भाई मैं तो अर्थ प्रस्तावी संदेश देना चाहता हूँ जिसमें परमेश्वर के वचन का अर्थ सही सही खरा खरा मैं आपके सामने प्रस्ताव रख सकूँ, हर व्यक्ति को समझ में आ जाएगा। तो शब्द भंडार बढ़ाने का काम जिंदगी भर चलता है, लेकिन सबसे पहले अपने बच्चों को देना जरूरी है। अच्छा, इतना सब करने के साथ साथ एक काम जो हमको करना है वो यह है कि बच्चों को रिस दिलाए बिना उनको टीचिंग और ट्रेनिंग दें। उसके बारे में प्रभु का वचन इफिसियों के छठे अध्याय के चौथे पद में दो बातें बताता है। पहली बात, बच्चे को प्रभु की शिक्षा दो। हे हे बच्चों वाले, अपने बच्चों को रिस मत दिलाओ, परंतु प्रभु की शिक्षा चेतावनी देते हुए उनका पालन पोषण करो। इसका क्या मतलब है? यदि हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों को रिस ना दिलाएँ, तो हर बात के बारे में अपने बच्चे को क्लियरली बताएँ, हर बच्चे को स्पष्टतया बताएँ। आज कितने लोग हैं जो यहाँ पर प्रभु का वचन सुन रहे हैं जो ये कह सकते हैं कि ब्रदर, मैं अपने बच्चे को या बच्ची को हर बात स्पष्टतया सिखाता हूँ। मैं जब ये बात आपसे कहता हूँ, आप में से कई लोग शायद ये बहाना बनाएँगे, ब्रदर मैं बहुत व्यस्त हूँ, बहुत व्यस्त हूँ और इस कारण मैं ये नहीं कर पा रहा। नीतिवचन चौथे अध्याय में बादशाह सुलेमान ने एक बात कही है, जो लोग बहुत व्यस्त हैं ना, उनसे मैं कहना चाहता हूँ। नीतिवचन चौथे अध्याय के तीसरे और चौथे पद में, नीतिवचन चौथे अध्याय के तीसरे और चौथे पद में हम देखते हैं, मैं अपने पिता का पुत्र था, माता का अकेला दुलारा था, मेरा पिता मुझे यह कहकर सिखाता था। कौन बोल रहा है? सुलेमान बोल रहा है। किसके बारे में बोल रहा है? राजाधिराज दाऊद के बारे में। दाऊद के बारे में हम जानते हैं कि वो एक बहुत ही व्यस्त राजा था। व्यस्त क्यों था? इसलिए कि यहूदी लोग उस समय बहुत ही अस्त व्यस्त जीवन बिताते थे और यहूदियों का ये जो अस्त व्यस्त जीवन है, उन सबको इकट्ठा करके उनके दुश्मनों से उनको छुटकारा दिला के राज्य को सशक्त करना था। ये अपने आप में बेहद कठिन कार्य था। लेकिन सुलेमान जब प्रभु का वचन लिखता है या पवित्र आत्मा ने जब सुलेमान से ये लिखवाया, तब सुलेमान इस बात को, पवित्र आत्मा की अगुवाई से इस बात को मानता है कि मेरे पिता मुझे शिक्षा दिया करते थे, मेरे पिता मुझे यह कहकर सिखाते थे। आप दाऊद राजा से भी ज्यादा बिजी हैं क्या? दाऊद के बारे में प्रभु का वचन बार बार याद दिलाता है, उसके चारों तरफ दुश्मन ही दुश्मन थे, उसके देश के अंदर ही दुश्मन थे, उसका बेटा अबशालोम उसका दुश्मन था, उसके अलावा भी दाऊद के और बहुत सारे दुश्मन थे। तो आज जो भाई मुझसे ये मेरे सामने ये दावा करने की कोशिश करें, ब्रदर मैंने बच्चों को प्रभु का वचन सिखाने की जिम्मेदारी अपनी वाइफ को दे रखा है, मुझे समय नहीं मिलता। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि स्त्रियाँ तो वैसे भी बिजी होती हैं, आपका बच्चा स्कूल जाता है तो वो सुबह सुबह उठकर सारी तैयारी शुरू करती है। आप तो बड़े आराम से सात बजे उठ के चाय पी के उसके बाद ऑफिस जाते हैं, वो चार बजे उठ जाती है। तो वाइफ को जिम्मेदारी सौंप रहे हैं या अपने सर पे से जिम्मेदारी जो है वो हटाने की कोशिश कर रहे हैं? इसलिए यदि कोई भाई ये कहता है कि बच्चों के लिए मेरे पास समय नहीं है, तो उसका मतलब यह है कि आपको तो कभी पिता होना ही नहीं चाहिए था। इसलिए कि आपकी गली में जो जानवर हैं जो अपने बच्चों को समय नहीं देते, उसमें और आप में कोई अंतर नहीं है। ऐसी लापरवाही मत कीजिए। यदि इसराइल का राजा दाऊद, जो कि राजकाज में व्यस्त था, युद्ध में व्यस्त था, प्रभु की प्रजा को दुश्मनों से छुटकारा देने में व्यस्त था, उसने यदि समय निकालकर सुलेमान को शिक्षा दी, तो आप दाऊद राजा से अधिक नहीं हैं। यदि उसके पास समय था तो आपको भी समय निकल आ सका सकता है। फर्क यह है कि दाऊद राजा अपनी जिम्मेदारी समझता था, मैं और आप कई बार अपनी जिम्मेदारी नहीं समझते हैं। तो आज मैं फिर से पूछना चाहता हूं आगे बढ़ने के पहले, बच्चे को आलतू फालतू डांटते हैं या बच्चे को पहले शिक्षा देते हैं और उसके बाद डांटते हैं? बच्चे को जो माँ-बाप सही शिक्षा देते हैं उनको डांटने का हक अपने आप मिल जाता है। उसमें भी मैंने आपको बताया था कि बच्चा अज्ञान होता है, इग्नोरेंट होता है। बच्चे को यदि हर विषय में आपके बराबर जानकारी होती तो वो बच्चा कहाँ रहता? लेकिन वो बच्चा है, इसका मतलब है कि उसको आपके बराबर छोड़िए, आपका दसवां हिस्सा भी ज्ञान नहीं है। इस कारण बिना जानकारी दिए, बिना शिक्षा दिए बच्चे को ना डांटे। यदि बिना सही शिक्षा दिए या सही शिक्षा दिए बिना आप बच्चे को डांटते हैं तो आप बच्चे को रिश्त दिला रहे हैं, इरिटेट कर रहे हैं, जो कि परमेश्वर के वचन का, वचन के विरुद्ध है। जितने माँ-बाप आज प्रभु का वचन सुन रहे हैं, सबको मैं याद दिलाना चाहता हूं, अपना पारिवारिक जीवन परमेश्वर के वचन के अनुसार क्रमबद्ध कीजिए। छोटी से छोटी बातें आपके बच्चे के जीवन में जो छोटी सी छोटी बात है वो उसे समझाइए, भले और बुरे का अंतर समझाइए। और बच्चा जब गलती करता है तब उसको बुलाकर उसे चेतावनी दीजिए।
चेतावनी देने के बाद बच्चा यदि फिर से वही कार्य करता है तो दोबारा चेतावनी दीजिए। कम से कम दो बार बच्चों को चेतावनी देना ज़रूरी है, इसलिए कि बच्चे बच्चे हैं। लेकिन चेतावनी देने के लिए पहली ज़रूरत, प्रभु के वचन के अनुसार पहली ज़रूरत यह है कि आप अपने बच्चे को सही शिक्षा दें। बिना सही शिक्षा दिए चेतावनी का कोई अर्थ नहीं है, ये भी मैं जानता, ये मैं आपको प्रभु के वचन से याद दिलाना चाहता हूँ। प्रभु की शिक्षा दो, इसका मतलब है पहले शिक्षा और उसके बाद अनुशासन। अनुशासन बहुत ज़रूरी है, लेकिन पहले शिक्षा, उसके बाद अनुशासन। अनुशासन का भी एक कायदा है। बच्चा बड़ों के समान ज्ञानी नहीं है, इसलिए एक बार वार्निंग दीजिए, दो बार वार्निंग दीजिए, उसके बाद हल्की सी सजा दीजिए। तीसरी वार्निंग और सजा के बावजूद यदि बच्चा जानबूझकर वो गलती करता है, तब आप सजा कुछ और कड़ी सजा दीजिए। मैंने आपको बताया था, मैं अपने दोनों बच्चों को डिसिप्लिन करता था, उसके लिए तार का एक टुकड़ा यूज़ करता था, लेकिन तार का टुकड़ा कभी भी पहली या दूसरी बार यूज़ नहीं करता था। और तीसरी बार यदि बच्चा गलती में पकड़ा जाता है और वो आपके सामने आकर आप पूछ रहे हैं किसने किया, वो यदि ईमानदारी से बोल देता है कि डैडी मम्मी मैंने किया, तो उसकी ईमानदारी के कारण उसको क्षमा कीजिए। प्रभु का वचन क्षमा के बारे में बहुत सारी बातें बोलता है, लेकिन बिना क्षमा किए आपका क्रोध हमेशा आपके नाक के सिरे पर रहता है, तो आपका बच्चा आपसे झूठ बोलने लगेगा, डर के मारे झूठ बोलने लगेगा, और एक बार मुँह से झूठ बोलने लगेगा तो उसके बाद अपनी जिंदगी के द्वारा भी झूठ बोलने लगेगा। आप पूछेंगे जिंदगी के द्वारा झूठ बोलने का क्या मतलब है? वो जब स्कूल या कॉलेज में जाएगा तो आपकी आँख बचाकर पिक्चर देने जा, देखने जाएगा। आपको तो लग रहा है कि बेटा घर से आठ किलोमीटर दूर कॉलेज गया है, बेटा गया हुआ है पिक्चर। आप यदि शुरू से अच्छा व्यवहार नहीं करते, उचित व्यवहार नहीं करते, तो वो आपसे घर पे पहले तो शब्दों के द्वारा झूठ बोलने लगेगा, उसके बाद अपने व्यवहार के द्वारा झूठ बोलने लगेगा। और यदि बच्चा व्यवहार के द्वारा झूठ बोलने लगता है तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि बहुत देर हो गई है, बहुत देर हो गई है। और वो देर इसलिए हुई कि आपने अपने जीवन में लापरवाही की। तो आज जितने लोग आए हैं, आइए जरा पिछले दिनों मैंने जो कुछ कहा उसका हिसाब किताब लें। और हिसाब किताब ये है, जब प्रभु का वचन कहता है कि अपने बच्चों को प्रभु की शिक्षा दो, तो प्रभु की शिक्षा देने के लिए भाषा जरूरी है। भाषा के लिए शब्द संपदा जरूरी है और इसलिए बच्चों को पर्याप्त शब्द संपदा दीजिए। जब शब्द संपदा देंगे तो हर विषय के ऊपर आप खुलकर बात कर सकेंगे, बच्चा खुलकर बात कर सकेगा। शब्द संपदा के साथ साथ प्रभु के वचन के पद सिखाइए। उसके बाद जब बच्चा कहानी समझने लगे तो प्रभु के वचन की जो कहानियाँ हैं उनको सुनाना शुरू कीजिए। बच्चा जब और परिपक्व हो जाता है तो हर चीज में उसको नैतिक शिक्षा दीजिए। सिर्फ शिक्षा से कुछ नहीं होगा, नैतिक शिक्षा दीजिए। और नैतिक शिक्षा के लिए परमेश्वर का ही वचन सर्वोत्तम स्रोत है। परमेश्वर के वचन में जो घटनाएँ लिखी गई हैं उनमें से लगभग हर घटना के पीछे कोई ना कोई नैतिक पाठ है। ये पाठ अपने बच्चे को सिखाइए। आप कहेंगे कि अरे ब्रदर, ये तो मुझे मालूम ही नहीं था। जब आपको नहीं मालूम है तो आप बच्चे को कैसे सिखाएँगे? आपको इसलिए नहीं मालूम कि आपने परमेश्वर के वचन का अध्ययन सही रीति से नहीं किया है। परमेश्वर का वचन कोई विदेशी भाषा में तो लिख के आपको नहीं दिया गया है। बीसवीं और इक्कीसवीं शताब्दी में हम में से हर व्यक्ति के पास अपनी अपनी भाषा में बाइबल है और हम में से कई भाई बहन लोग ऐसे हैं जिनके पास एक से अधिक बाइबल है, हिंदी में एक से अधिक अनुवाद उपलब्ध है। उनकी तुलना करके अध्ययन करें तो गजब है। अंग्रेजी में तो अनुवाद ही अनुवाद है। जब इन अनुवादों को आप तुलना करके पढ़ेंगे तो परमेश्वर का वचन और स्पष्ट हो जाएगा, उसकी नैतिक शिक्षाएँ आपको और स्पष्ट हो जाएँगी। इस कारण जब आप बच्चे को प्रभु के वचन की कहानियाँ सुनाएँ तो उन कहानियों में छुपे हुए जो नैतिक पाठ है वो भी सिखाते जाइए। आदम हव्वा ने अदन की वाटिका में पाप किया था।
उन्होंने परमेश्वर के विरुद्ध एक चुनाव किया, इस चुनाव के द्वारा उन्होंने पाप किया। उसकी नैतिक शिक्षा आपने कभी बच्चे को दी है क्या? यहाँ कई माँ बाप है जिन्होंने बच्चों को शायद आदम और हव्वा की कहानी सुनाई होगी, उसके लेकिन उस कहानी के पीछे प्रभु के वचन में जो नैतिक शिक्षा है वो आपने अपने बच्चे को दी है क्या? नहीं दी है। तो इसका मतलब है कि आप खुद नहीं समझते, और यदि आप खुद नहीं समझते तो उसका मतलब है आपने परमेश्वर के वचन का अध्ययन जिस तरह से करना चाहिए वैसे नहीं किया है। नूह की कहानी आप सुनाते हैं, उसके पीछे जो नैतिक शिक्षा है वो बच्चों को बताते हैं क्या? दानियल, शद्रक, मेशक, अबेदनगो, एस्तेर, रूत, ये कहानियां बच्चों को सुनाते हैं। यहोशू और यरीहो की कहानी बच्चों को सुनाते हैं। प्रभु यीशु ने पांच रोटी और दो मछलियों से पांच हजार लोगों को भोजन दिया, कहानी तो सुनाते हैं बच्चों को, उसके पीछे छुपी हुई जो नैतिक शिक्षा है वो आपने बच्चों को कभी दी है क्या? काना में पानी को प्रभु ने अंगूरी शरबत में बदला, उसके पीछे जो नैतिक शिक्षा छुपी है वो आपने बच्चे को कभी सिखाया है क्या? आप स्वयं उन नैतिक शिक्षाओं को जाने और पहचाने तभी तो बच्चे को सिखा पाएंगे। और हम में से अधिकतर लोग ऐसे हैं जो प्रभु के वचन को ऊपर ऊपर से पढ़ते हैं, जैसे चिकने घड़े के ऊपर पानी डाल दीजिए, पानी फिसल के चला जाता है, घड़ा सूखा का सूखा रह जाता है। हम में से कई लोग परमेश्वर का वचन इस तरह से पढ़ते हैं, इसलिए परमेश्वर के वचन की जो घटनाएं हैं उसकी जो नैतिक शिक्षा है वो हम नहीं जानते, और हम नहीं जानते इसलिए बच्चों को नहीं सिखा पाते। इन सब बातों को जानना बहुत जरूरी है। प्रभु ने मदद की तो प्रभु के वचन की जो कहानियां हैं उनकी नैतिक शिक्षाओं को कुछ कहानियों में जो नैतिक शिक्षाएं मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आप प्रभु के वचन की कहानियों में जो नैतिक शिक्षाएं छुपी हैं उनको पहचान कर नोट कर सकें, जिससे कि आप अपने बच्चों के साथ इन बातों की चर्चा कर सकें। आज प्रभु ने मुझे इस तरह से जो मौका दिया है और ग्वालियर की मंडली ने मुझे इस तरह से इस पुलपिट के उपयोग के लिए जो निमंत्रण दिया है और ध्यान से इस वचन को भाई बहनों ने सुना है, उन सब का मैं आभारी हूँ। आ, प्रभु इस संदेश के द्वारा आपके जीवन को बहुत अधिक चैलेंज करे, जिससे कि आप अपने बच्चों को बिना रिस दिलाए बच्चों का पालन पोषण कर सकें। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं।
उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।